छत्तीसगढ़ के जांजगीर में चलने वाली एक सिटी बस भी दूसरी साधारण बसों की तरह ही है, लेकिन इसमें खास है कि रोजाना कई लोगों को उनकी मंजिल तक पहुंचाने के साथ ही यह बस महिला सशक्तिकरण की अद्भुत मिसाल पेश कर रही है। इस बस में पुरुष की जगह एक युवती कंडक्टर का काम कर रही है। न्यू चंदनिया पारा की रहने वाली किरण पांडे चार महीने से सिटी बस में कंडक्टर का काम कर रही हैं। किरण पांडे को ना तो कोई आर्थिक परेशानी है और ना ही कोई ऐसा दबाव जिससे उन्हें सिटी बस में कंडक्टर का काम करना पड़े। लेकिन समाज में बदलाव आए, महिलाओं के मन से डर खत्म हो और वह भी उस काम को कर सकें जिसे पुरुष करते आ रहे हैं, इसलिए किरण पांडे ने बस में कंडक्टर का काम करने का फैसला किया। कॉलेज में बी ए सेकेंड ईयर की प्राइवेट छात्रा के तौर पर पढ़ाई कर रही किरण का कहना है कि महिलाओं को समाज का नजरिया बदलने के लिए हर क्षेत्र में आगे आने की जरूरत है।
कुछ कर दिखाना चाहिए लड़की लोग को। सब लोग बोलते हैं लड़की लोग नहीं कर सकते ना, कर सकते हैं।
बस में महिला कंडक्टर का होना जांजगीर जैसे छोटे शहर के यात्रियों को पहले हैरान करता था, लेकिन ये बदलाव लोगों को सुखद भी लग रहा है, खासतौर पर महिला यात्रियों के लिए जो बस में महिला कंडक्टर की मौजूदगी से खुद को सुरक्षित महसूस करती हैं।
जो महिलाएं डरती हैं बस में चढ़ने से, कई लड़कियां भी डरते रहती हैं शाम के समय सफ़र करने से, तो उनको बहुत प्रोत्साहन मिलता है, साथ में सहयोग, ऐसे लगता है कि उनका डर एक हटता है उससे।
बताया जाता है कि जांजगीर में किरण पांडे पहली महिला बस कंडक्टर हैं। जांजगीर जैसे छोटे शहर के लिए यह जरूर नया काम है, क्योंकि अभी भी यहाँ की संस्कृति में लोग क्या कहेंगे यह झलकता है। ऐसे में किरण पांडे ने इस बंधन से निकलने की कोशिश की और वह सफल भी हुई। सही मायनों में किरण का ये काम महज लीक से हटकर चलना भर ही नहीं है, बल्कि ये पुरानी सामाजिक मान्यताओं को धत्ता बताते हुए नई राह पर चलने का साहसिक कदम है। जांजगीर चांपा से राजकुमार साहू के साथ राघवेश पांडे की रिपोर्ट, DD News.